नमस्कार लुस्तूब मैं डॉक्टर को दीब आविदा से कौनु離 मैं आज आपको हुआरे ठीब मीके परक्ट अ कि आपको हेंडियो भाटीक के बारेती ा हग् is the Heart care tea के डाज़ के बार लेटेड़ हां गखो마ल of a nosy और अगर नहीं भी है तब भी आप हमारा यूज कर सेकते हो। यह कम्पेटली हर्बर फॉर्मॉला है, इसमें तक्रीबर सारी हर्ब्स रड़ी होई है। इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जो आपको हैबिट फॉर्मी हो जिसके आप वादत पढ़ जाएं या फिर इसमें कोई भी कैफेन, टैनिंग या क्योई ऐसा केमिकल इसमें यूज नहीं हो रहा है। इसमें सिर्फ और सिर्फ जड़ीगुटिय डाली है। अगर हम बेसिकली कहें तो यह एक काड़ा है, हर्मल काड़ा है, अर्वेडिक काड़ा है। जिसको हमने Heart Care Tea का नाम नहीं है ताकि आप उसको ले पाई अच्छे से ले सकें। यह प्रड़क्ट हमारा ऐसा है कि इसको आपको अगर कोई प्रॉब्लम है तभी ले सकते हो। और अगर नहीं है Heart से लेटेड कोई प्रॉब्लम प्रवेंटिवली आप उसको यूज कर सकते हो। ताकि आपको कोई Heart की प्रॉब्लम उसना हो। अब हम बात करेंगी यह प्रड़क्ट आपको किस चीज के लिए ले सकते हैं। तो इसमें आप Heart से लेटेड अगर आपको ब्लड प्रिशन घड़ता है या बढ़ता है या आपको कोलेस्ट्रोल की प्रॉब्लम है या आपको पल्पिटेशन स्पील होती है हार्ट वीक है, सांस कुलता है, कोलेस्ट्रोल बढ़ा हुआ है तो इस चीज होगे लिए आपको हमारा प्रड़क्ट हार्ट केट्वी ट्राइ लीजिए और जैनूरली 100% आपको इसके रिजल्स पी मिलेंगे क्योंकि यह हर्बल फॉर्मलेशन है, आयरवेध में इसका मैंशन है तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है आप इसको डेली उस कर सकते हैं अब हम इसको तोड़ा बनाने बाग को तरीका बताएंगे कि इसको कैसे बनाना है इसको बनाना बहुत ही सिंपल है अगर एक परसन के लिए बना रहे हैं तो आपने एक स्पून इसका लेना है एक कप दूद लेना है, एक कप पानी लेना है उसमें आपने हाट के ठीका एक चमज डालना है और उसको पकाना है उसको तब तक पकाना है जब तक वो एक चमज रहे है एक लास एक अप्राजे, उसको चानके आप फिर लीजे, उसमें आप एडिशनली टेस्ट के लिए शुगर, हनी या कुछ भी डाल सकते हैं, अगर नहीं भी डालना चाते हैं, तो तब भी आप उसको ले सकते हैं, तो ये सुबेश आप दो गार दिवने लीजे, और आप इसको सेट भी करना चाहिए, और आजकर कर जो लाइस्ट्राइल है, डाइट है, उसके बाद तो इतना जाद है कि हम कुछ वर्काउट भी नहीं कर पाते हैं, तो हमारे कुछ एक्सराइज भी रूटीन दी हैं, तो अगर आप ऐसा कुछ प्रड़क्त लेते हैं, तो आप ब प्रूटीम में लेशचें, रडिवाद